Flora's Kitchen की तरफ से आप सबको नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ। जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि 2023 का पहला मंगलवार है, मतलब हमारा पहला एपिसोड। तो पहले एपिसोड में कुछ मीठा तो होना ही चाहिए ना। तो आज हम Flora's Kitchen में बनाएँगे गुलाब जामुन, जो बहुत ही सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाले और एकदम डिलीशियस बनते हैं, वो भी एकदम इजी तरीके से। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने दो तरह के गुलाब जामुन बनाए हैं, तो आप भी ऐसे वेरिएंट घर पे बना सकते हैं और आप सर्व कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। तो आज का वीडियो बिना स्किप किए आप पूरा देखिएगा और यही फॉलो करके बनाएंगे तो आपके गुलाब जामुन भी ऐसे ही सॉफ्ट बनेंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम गुलाब जामुन बनाएंगे खोए से। मैंने 250 ग्राम खोआ लिया है, ये बाज़ार से मैंने परचेज़ किया है। आप घर के बने खोए का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और हाथ की हथेली की हेल्प से आपको इस तरह से मसलना है खोए को। थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेके इस तरह से आपको खोए को चिकना करना है इस तरह से। तो इसमें जो गांठें होगी ना, वो सारी गांठें निकल जाएगी और एकदम सॉफ्ट, एकदम मुलायम सा बन जाएगा हमारा खोआ। तो इस तरह से सारा जो हमने खोआ लिया है वो इस तरह से यही प्रोसेस से आपको मसलना है। आप जितना खोए को चिकना करेंगे उतना ही गुलाब जामुन आपका बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। तो ये प्रोसेस करना बहुत ही ज़रूरी है। आपको मिठाई में कौन सी मिठाई पसंद आती है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ में आपको गुलाब जामुन में कौन सा वाला अच्छा लगता है वो भी मुझे बताना। देखिए, बात करते करते ही हमारा चिकना हो गया है आटा। उसमें हमने एक टेबलस्पून मैदा डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से ऐसे ही मसल लेंगे। साथ में मैंने बेकिंग पाउडर इसमें ऐड किया है और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए कितना सॉफ्ट और मुलायम हो चुका है। खोए को अच्छी तरह से सेट करने के लिए एक चम्मच और मैदा डालेंगे हम और इसको अच्छी तरह से बाइंड कर लेंगे। इस तरह से थोड़ा सा मसल के इसको बाइंड कर लेंगे और इसको थोड़ा सा रेस्ट दे देंगे 10 मिनट के लिए। ये 10 मिनट में रेस्ट होगा, तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए 2 कप हमको चाहिए चीनी। उसी के साथ हम ऐड कर देंगे इसके अंदर पानी। पानी डालने के बाद आप गैस पे चढ़ा देना इसको और इसको चाशनी होने तक मेल्ट हो जाए तब तक इसको चलाते रहे। तब तक हम इसके अंदर इलायची डालेंगे। तो इलायची को थोड़ा सा कूट लेंगे इस तरह से। इस तरह से आप कूट के डालोगे ना तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब हम इसमें इलायची भी डाल देंगे और थोड़े केसर के मेरे पास धागे भी हैं वो भी डाल देंगे। इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। जैसे ही उबलेगा वैसे कलर इसका चेंज होता जाएगा। तो यहाँ पर हमारी चाशनी हो चुकी है। उसमें थोड़ा सा हम डालेंगे गुलाब जल। गुलाब जल से इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा डो बिल्कुल रेडी हो चुका है गुलाब जामुन का। तो इसको एक बार अच्छी तरह से इस तरह से मसल के एक डो तोड़ लेंगे और इसकी छोटी छोटी लोइयाँ हम निकाल देंगे इस तरह से। तो एक आप सेट कर लीजिए कि आपको कौन सी साइज़ का बनाना है। मैंने गुलाब जामुन की साइज़ सेट कर ली है, मैं इतनी साइज़ का बना रही हूँ। तो वैसे करके मैं बाकी लोइयाँ भी इस तरह से ही तोड़ लूँगी यही साइज़ का। आप एक ही साइज़ के बनाएंगे तो आपके परफेक्ट और एक सरीखे गुलाब जामुन बन के रेडी हो जाएंगे। तो देखते ही देखते हमने सारी लोइयाँ ऐसे करके तोड़ दी है और ये सब का हम बनाएंगे रोल। तो सबसे पहले ये सूख ना जाए तो ऊपर एक कपड़ा लगा दे मलमल का और एक एक करके आप इसकी गोलियां बना लें। तो यहाँ पर मैं सारी गोलियां बना के रेडी कर दी है। अब मैं बनाऊंगी दूसरे साइज़ का गुलाब जामुन। ये लंबे वाले आते हैं, वो दिखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं और टेस्ट तो एक सरीखा ही रहता है, पर आप लुक वाइज देखेंगे तो लुक वाइज ये वाले गुलाब जामुन बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने सारे रेडी कर लिए हैं। तो हमारा कढ़ाई में घी भी गर्म हो चुका है, तो छोटी सी हम लोई तोड़ के इसके अंदर डालेंगे और एक बार चेक कर लेंगे ताकि हमारे गुलाब जामुन फ्राई होने में टूट ना जाए। ये देखिए हमारे परफेक्ट गुलाब जामुन छोटी सी गोली बन के रेडी हो चुकी है। तो फ्रेंड्स इसका मतलब ये होता है कि हमारा गुलाब जामुन का डो है वो परफेक्ट बना है। तो हम धीरे धीरे करके सात से दस गुलाब जामुन इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो गुलाब जामुन को फ्राई करने का तरीका मैं आपको बता रही हूँ। आप जब भी गुलाब जामुन फ्राई करो ना तो एक चम्मच की सहायता ले, चम्मच को इस तरह घी में घुमाते रहे ताकि गुलाब जामुन हर तरह से पक जाए और एक सरीखा इसका कलर आ जाए। वैसे ही करके हमने जो दूसरे गुलाब जामुन का शेप बनाया था उसको भी हम फ्राई कर देंगे। तो फ्रेंड्स आपको जब भी गुलाब जामुन फ्राई करने हो तो इसको तेज़ आंच पे कभी फ्राई ना करिए, इसको स्लो टू मीडियम में ही इसको फ्राई करें ताकि वो अंदर से भी अच्छे से पक जाए और इसका कलर भी जो भी आपको चाहिए, लाइट ब्राउन चाहिए या डार्क ब्राउन चाहिए, उस हिसाब से आप रख पाए। तो ऐसे करके सारे गुलाब जामुन निकाल देंगे ताकि एक्स्ट्रा घी है वो इसमें से निकल जाए। अब हम इसको डाल देते हैं चाशनी के अंदर। तो हमारी चाशनी ज़्यादा गर्म भी नहीं है और ज़्यादा ठंडी भी नहीं है। तो हमने सारे गुलाब जामुन ऐड कर दिए हैं और चाशनी में डुबो दिए हैं। तो फ्रेंड्स है ना बहुत इजी तरीका घर पे गुलाब जामुन बनाने का। आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर दिया तो फटाफट सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन ज़रूर दबा दे ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।